हाई फ्रेंट्स मैं हूँ आपके साथ यासमीन कलर्स के मोस्ट पॉपलर रियालिटी शो याने की बिग बॉस जिसका हर किसी को बड़े ही बेसबरी से इंतजार रहता है उसका एक सीजन खतम नहीं होता कि लोगों के बीच दूसरे सीजन को लेकर बज क्रियेट हो जाता है वहीं अब लीचेब बिग बॉस सीजन 13 से चुड़ी एक ऐसी खबर हमारे हाथ लगी है जिसे सुनकर फैंस की एकसाइटमेंट का ठिकाना नहीं रहेगा खबरों की माने तो ये शो 29 सेप्टेंबर से शुरू हो सकता है अब इस खबर के बाद कहना गलत नहीं होगा कि लोग उल्टी गिंती गिनना शुरू कर देंगे जहां एक तरफ शो के ओनेर होने की खबरे हैं तो वहीं शो की ग्रांड फिनाले को लेकर भी खुलासा हो गया है कहा जा रहे कि शो का ग्रांड फिनाले 12 जनवरी 2020 को टेलिकास्ट होगा इस बात से तो सभी वाकिफी है कि बिग बॉल सीजन 12 लोगों की उमीदों पर खरा उतरने में नाकामयाब रहा था लोगों ने ये तक कह दिया था कि अब वो दुबारा कभी ये शो नहीं देखेंगे खैर ये तो सिर्फ बोलने वाली बात है नए साल के साथ लोगों ने पुरानी बातों को भी पीछे छोड़ दिया और अब excitement को आप देखी रहे है बिग बॉल सीजन 13 को लेकर कई तरह की खबरे आ रही है कभी शो की theme को लेकर तो कभी शो की contestants को लेकर हाली में हमने आपको बताया था कि शो में entry को लेकर टीवी आक्टर करन पटेल, बॉलिवड आक्टर जरीन खान और तो और फिर मनी करनी का से डेब्यू करने वाली अंकिता लोगंडे का नाम ही सामने आ चुका है वेल तो शो में किसकी entry होती है और किसकी नहीं तो आने वाले दिनों में पता चल ही जाएगा वसे आप Big Boss Season 13 को देखने के लिए कितने एक्साइट है हमें कमेंट करके जरूर बताएं लेकिन वो इतने पॉपिलर नहीं हुए जितना आप हुए इसके अलावा आपने दूसरे शोज भी किये लेकिन वो भी उतने पॉपिलर नहीं हुए जितना Big Boss में आप पॉपिलर हुए इसके अलावा मैंने स्रिफ एक ही शो किया है जी जी दस कदम पर उससे ज़्यादा यहां पर वो जो कंटेस्टिंस हैं वो मुझे यहां तक के बिल्ड करके लेकर आते हैं नहीं लेकिन उसमें आप यह जो तीन पॉइंट्स है एक तो एक आपकी पॉपिलरिटी दूसरा कि आपकी हाधिर जवावी या फिर उन लोगों के साथ एक पर्सनल ऐसोशियेशन जो उनके साथ हो जाता है और क्योंकि मैं हर एक एपिसोड दो बार देखता हूं तो मुझे पता इनो के घर में क्या हो रहा है कौन क्या गेंप्ले कर रहा है यह नहीं के सुबह कर उठ है और ब्रीफिंगे और जाके वहाँ पर मैंने इस पर देखते है तो बेसे किली मैं जरा पसी नपूछ कया तो में एक सकेड आफ जवाब। अधड्यार्ट प्रेशाब का घए जाल कर आधिस्ट कर दोदू को प्रीम भॉर्पी ल में प्रीजार्ट प्रीर भी टिवैशन। प्रीजार्ट अज़ार्स ले विडेश व्यूट मार्स एंट प्रेव इन certainly one particular show, but Big Boss being probably our biggest show, both in terms of financials and also in terms of any… the longest non-fiction show which goes on for hundred days. In terms of buzz creation, I don't think there is any other event or sport that gets you the kind of mileage and popularity that Big Boss does. And it contributes to Society as well. Of course. यह बेस्ट आफ़ना हम चैनल कर नदिया एड अस्ट भी प्जब लिव बाखने, 2 प्रेश्ट और रगतों भीव प्रेश्ग अप्रफ यह बिस प्रेश्टत्रा सप्क्राइब माझ वो बेदा ब्रीड बाखने ऑनई तर भीव ब्रीव दर्था प्रेश्ट्रार बाट ट्रू वहां प्रादोबाद अगाट जब शेACब देए इसे अजय विए इसे अज़ हैंज ये इस अजय इसे आपने करीषए इस अज़िक बिलीटर फिस अजय करेंड ऑप्र अनादीज विए इस अजय ब्रादिब्ट चाहि इस अजया आट अजया णिया अजया थे आट आट अबना बच्छ आज से खालाग कैना अगाइब आफ बडिन जाता हैं अजहें रच एंध और भल्याश्टोंच जा जान अजह प्रच जैंचा जा एक खूबटोंगरने अजह है और अबालो टेहराओ नायराओ था था डिवाराँ थिस लटी यह अविड मिड्धिय एंग्राइचि कि निविए ए उवर लोगहे है है लेकते किजि वाराँ विखना इच्छ I mean this is a case study in terms of human psychology and I know a lot of people, a lot of parents watch with their children and we call it a family show. But somebody, you know, I get this lot of requests for casting and people think that I have a role to play which I don't. But one of the persons who wrote to me said something very interesting. She wrote me a mail and said I want to go into Big Boss because I also want to discover myself. And that was interesting. I thought it was an interesting spin. अजय सेथ अच्पेकी। रिवे zeg प्सक्राइब करेडिय। वे चोल्डुदी shrimp अच्पेक्ट अछान प्सक्राइब करेम्। कखलीज, और देपलीज चलीगे एपली सही एपला हैर्म सल्मान, यू प्रक्षा जोट घूट इस को प्रिजित्रा जोटी भीजित्रा जोटी विए जोटी तो यहां विखत्रा जोटी जोटी है When, I signed big boss a long time ago, there was one season that I did with Sanju and season 5-5, 5-5, 5-5!! So, that was a really good jodi for me. But let me take you slightly back. When I signed Big Boss, the one who was being considered to sign Big Boss was Shahrukh Khan. I didn't know about this. Did you guys know about this? No. Now, so Shahrukh was the original choice of Big Boss, but he was shooting and he had some, the shoulder ka jo injury tha us ka pahle, and he was shooting somewhere in Prague and he couldn't make it down and so he couldn't do the show. And that's how I got into Big Boss. And this is something that I learned some time ago and didn't get a chance to thank, you know, Colors and thank Shahrukh for, you know, giving me Big Boss. And the second question is, every year, more than the contestant, your paycheck is the buzz of town. This year, there's no news or such. Why is it? Because demonetization took place. And trust me, hugely. And he loves Colors immensely. Yeah, yeah. Yeah, it's all, yeah. I have a question for Ashish. Ashish, a question for you. What goes into creating... Abhishek, I'm sorry. What goes into creating such a big mammoth production like Big Boss? The challenges you face. I think clearly there is the three talents, the talent, talent, talent part of this property, which is starts from the host, goes over to the team that makes those new tasks and the talent that's in the house. Those are the three pillars that we have for the show like this. that's what you see, that's the mix that gets it all the success. झाल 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 प्टेस्ट प्रॉट सब्सक्त और ऊत्यक्त झाल